नमस्कार दोस्तों, India ab bolega में आपका स्वागत है। Jaunpur में पति-पत्नी के विवाद के बाद सुलह समझौते के लिए बुलाई गई पंचायत में सालों ने अपने जीजा को ही पीटकर घायल कर दिया। यह पूरा प्रकरण Jaunpur के धर्मापुर बाजार का है, जहां शिव मंदिर पर पंचायत बुलाई गई थी। घायल जीजा को उपचार के लिए जिला चिकित्सालय भिजवाया गया। आपको बताते चलें कि पूरा प्रकरण कहां का है। Jaunpur के सराय ख्वाजा थाना के चंबल तारा गांव निवासी दीपक कुमार की शादी केराकत क्षेत्र के एक गांव की युवती से हुई है। बीते कुछ महीने से दीपक कुमार व उसकी पत्नी में किसी बात को लेकर आपस में नहीं बन रही थी। हमेशा उन दोनों में झगड़ा हुआ करता था, जिसके कारण उस महिला को मायके के लोग अपने साथ लेकर केराकत चले गए। पति पत्नी के इसी झगड़े को सुलझाने व साथ रहने के लिए सोमवार को गौरा बादशाहपुर थाना क्षेत्र के धर्मापुर बाजार स्थित शिव मंदिर पर पंचायत बुलाई गई। पंचायत में दोनों पक्षों से दर्जनों लोग मौजूद थे। बातचीत चल ही रही थी कि अचानक इसी दौरान महिला के दो भाई अपने जीजा दीपक कुमार के ऊपर हमला कर दिए। दीपक को लाठी डंडे व लात घूंसे से जमकर पीटा। दीपक को मारने पीटने के बाद महिला के भाई और परिजन अपनी बहन को लेकर मौके से खिसक लिए। बाजार के लोगों ने police को सूचना दी। मौके पर 112 police पहुंच गई। police ने घायल दीपक कुमार को 108 एम्बुलेंस से जिला चिकित्सालय भिजवाया। दीपक को इतनी बुरी तरीके से पीटा गया था कि उसका सिर फट गया तथा नाक से खून निकल रहा था। इस पूरे प्रकरण पर थानाध्यक्ष गौरा बादशाहपुर विक्रम लक्ष्मण सिंह ने बताया कि मामले की जानकारी मिली है, लेकिन अभी तक कोई तहरीर नहीं प्राप्त है। तहरीर मिलने पर मुकदमा दर्ज करके कार्रवाई की जाएगी।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, subscribe कीजिए और बेल आइकन की घंटी जरूर दबाइए।